अगर आप लोग firing करने से पहले अपने aim को बंदे के head पर रखते हैं और आप लोग drag करते हैं और सोचते हैं कि बंदे को hit shot लगेगा लेकिन ऐसा कभी भी नहीं होगा क्योंकि जब हम लोग अपने aim को बंदे के head पर रखकर drag करते हैं तो हमारा bullet miss होता है यानि कि बंदे को ना ही body shot लगता है और ना ही hit shot लेकिन वहीं अगर हम लोग अपने aim को बंदे के पैरों पर रखकर drag करते हैं इससे भी hit shot नहीं लगता क्योंकि हमारा aim बंदे के पैरों पर lock हो जाता यानि कि सबसे best aim position होता है बंदे के chest वाले पार्ट पर एनेमी की chest के पार्ट पर कहीं पर भी अगर आपका aim होता है तो आपके easily hit shot लगते हैं है आपका एनेमी मीड रेंज पर रहे या फिर बंदा लॉंग रेंज पर रहे या फिर बंदा लॉंग रेंज